हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Welcome to drone tech doctor once again. तो आज हम बात करने वाले हैं कि एक बहुत ही अच्छा टॉपिक जिसको सभी लोग जानना चाहते हैं कि जब हम ड्रोन लेते हैं तो उसका lifetime क्या होता है, what is the life time of base हम लेंगे रेफरेंस dji drone में, उसके साथ मैचिंग में अगर सब आते हैं तो आप कंपेयर कर सकते हैं। तो what is the life time of a D J I drone, जिसमें आप इतने पैसे इन्वेस्ट करते हैं, वो कितनी देर आपका चलता है अगर आप उसकी अच्छे से ठीक ठाक से देखभाल करते हैं, सब कुछ करते हैं, मेंटेनेंस रखते हैं, सब कुछ प्रॉपर रखते हैं। वो सारा इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है और हर एक ड्रोन लवर के लिए या जो ड्रोन खरीदने वाला है और जानना चाहता है कि ड्रोन का lifetime क्या है, तो वो मैं आपको हर एक चीज़ इसमें बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं हम बात करते हैं कि dji के ड्रोन में सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट होता है, जो उसकी लाइफ बढ़ाता है, या आप कह सकते हैं कि जिसके ऊपर सारा ड्रोन बेस्ड है, वो है मोटर्स। तो मोटर्स, अब जितने भी अच्छे ड्रोन्स हैं, तो dji का ड्रोन बेस्ट माना जाता है, तो dji के ड्रोन का बेस में मानता हूँ। इसमें यूज़ होती है brushless motors. अब brushless motors और ब्रश वाली मोटर्स में क्या फ़र्क है वो इस टॉपिक में, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, आप नेट पे देख लीजिए। शॉर्ट में बता देता हूँ, brushless motors are thousand times better than brush motors और इनकी लाइफ होती है ज़्यादा। तो जितने भी हाई एंड ड्रोन या dji के ड्रोन जो आते हैं उसमें brushless मोटर यूज़ की जाती है और इसका lifetime होता है दस हज़ार घंटे, टेन थाउजेंड आवर्स। तो अगर आपको सिंपल कैलकुलेशन में अगर मैं बताऊं तो दस हज़ार घंटे का मतलब ये होता है कि अगर आप अपना ड्रोन dji का रोज़ एक घंटा उड़ाते हैं फॉर एग्जांपल, तो तीन सौ पैंसठ घंटे एक साल में पूरे हुए। तो इस हिसाब से आप लगा के चलिए कि दस हज़ार घंटे कब पूरे होंगे। तो इतना लंबा तो नहीं चलेगा ड्रोन, पर मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि काफ़ी अच्छे से brushless मोटर्स जो हैं ख़राब नहीं होती, काफ़ी लंबा टाइम निकालती हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट ड्रोन में, किसी भी ड्रोन में होता है मोटर्स, और वो होती हैं brushless motors अच्छे ड्रोन में। तो वो आपका आराम से चार पाँच साल निकाल सकती हैं अगर आप उसको अच्छे से मेंटेन रखते हैं तो। तो पूरा lifetime एवरेज का मैं एंड में बताऊंगा, तो मैं मेन मेन बता रहा हूँ। अगर जैसे आप मोटर्स की बात करें तो मोटर्स आपकी चार पाँच साल चलती है आराम से। तो इसमें सबसे पहले क्या ख़राब होता है आपके ड्रोन्स में, वो होती है आपकी बैटरी। बैटरी आपकी जैसे अगर आप चार्ज नहीं करते हैं, उसको रेगुलरली यूज़ नहीं करते हैं तब भी गड़बड़, ज़्यादा चार्ज करते हैं तब भी गड़बड़। फिर भी मैंने एक वीडियो बनाया था कि कैसे आप lifetime बढ़ा सकते हैं बैटरी का, तो उसका कोई इशू नहीं है। बैटरी जब ज़्यादा बैकअप ना दें तो बदल लें, नई बैटरी ले लें। तो सबसे पहले जो वियर आउट होता है पार्ट अपने आप, आपके आराम से यूज़ करने के बावजूद, वो होता है बैटरीज। उसके बाद propellors पे आते हैं। propellors बड़े फ्रीक्वेंट ख़राब होते हैं। अगर आपकी कहीं टक्कर हो गई या आपने कहीं मोड़ दिया, ट्रैवलिंग में कुछ दब गया, तो प्रोपेलर सबसे पहले ख़राब होते हैं और उसकी वजह से ड्रोन भी ख़राब हो सकता है, क्योंकि अगर प्रोपेलर ठीक नहीं होगी तो आपकी कंट्रोल ठीक नहीं होगा, कंट्रोल ठीक नहीं होगा तो आपका ड्रोन क्रैश हो सकता है। तो प्रोपेलर सबसे वीक पॉइंट होता है, वो किसी भी ड्रोन में आप नहीं कह सकते कि बड़े सॉलिड प्रोपेलर से बहुत चलेंगे, वो सारा डिपेंड करता है आपकी लक पे, कैसा उड़ रहे हैं। कई बार पक्षी आके प्रोपेलर तोड़ जाता है, तो उसका कोई इशू नहीं है, वो भी आप बदल सकते हैं, प्रोपेलर बदल सकते हैं, बैटरी बदल सकते हैं। जो चीज़ नहीं बदल सकते वो है मोटर, और वो अगर brushless है तो काफ़ी टाइम आपका चलाएगी ड्रोन, तो नो प्रॉब्लम होगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आते हैं सेंसर्स के ऊपर। सेंसर्स मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, sensors are very sensitive issues और और उन पर डिपेंड भी नहीं करना चाहिए। तो बेहतर यही है कि अगर आप सेंसर पे डिपेंड ना हुए बिना ही ड्रोन उड़ाएँ। और इनका lifetime ऐसा नहीं होता कि dji का ड्रोन की बात रेफरेंस ले रहा हूँ, तो तीन दो तीन साल तो आराम से आपका, तीन एक साल तो आराम से सेंसर्स निकाल देंगे। तो बात हो गई बैटरी की, बात हो गई मोटर की, बात हो गई propellors की। और इसमें ड्रोन में और कुछ खास सर्किट जो है वो इसमें बचा नहीं है जो कि lifetime के लिए। तो अब ऑन एन एवरेज आपको बताऊं, अगर आप अच्छे से मेंटेन करते हैं, अच्छे से चार्ज करते हैं, रेगुलरली मेंटेन करते हैं। मेंटेन में ये होता है कि आपको रेगुलरली बस बंद करके नहीं रख देना, ड्रोन को उड़ाते रहना है और चार्ज करते रहना बैटरी, ये इसकी मेंटेनेंस है। और बाकी हैवी विंड्स वगैरह और अच्छे वेदर में उड़ाएं, गलत गलत वेदर मॉइस्चर वाले वेदर रेंज में मत उड़ाएं। तो इस तरह से आपका मेंटेन रहेगा ड्रोन, तो आराम से आपके दो तीन साल तो निकाल ही देगा। अब बात आती है सर्विस की। इसकी जो सर्विस है अभी फ़िलहाल india में, dji की बात कर रहा हूँ, और किसी भी अलग ड्रोन की भी बात आप ले सकते हैं रेफरेंस, क्योंकि किसी का भी अभी सर्विस स्टेशन जो है india में नहीं है। तो dji का हांगकांग में है। तो कोई भी प्रॉब्लम अगर आपकी आती है, अगर आप कहते हैं कि मेरे जहाँ से मैंने लिया उन्होंने मुझे वारंटी दी है, तो वो हांगकांग ही भेजते हैं। तो उस सर्विस के चक्करों में तो आप पड़िए मत, क्योंकि हांगकांग में भेजना भेजना ही बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अभी ट्रैवल पे भी इतना चक्कर है, इतना वो अच्छे से रूल्स नहीं आए हैं। तो वारंटी की तो बात भूल ही जाए, सर्विस की बात भी भूल जाए india में अभी drones के लिए। लेकिन अगर आप सोर्स, अगर एक्चुअल फैक्ट जानना चाहते हैं तो फैक्ट यही है कि हांगकांग में है dji का, और बाकी मी वगैरह का भी कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास है नहीं, क्योंकि मैक्सिमम ड्रोन dji के बिकते हैं, तो मैं dji का आपको बता रहा हूँ। और मेनली इसका सर्विस का यही है कि आप इसको डस्ट वाले एनवायरनमेंट से दूर रखें, अच्छी जगह जहाँ पर हीट वगैरह या डायरेक्ट ना आती हो, अच्छे से रैक में रखें जहाँ डस्ट भी ना पड़ती हो, और रेगुलरली इसको उड़ाते रहें और चार्ज करते रहें प्रॉपरली। और जब चार्ज करें तो प्रॉपर वॉल माउंट में करें, कि ऐसे नहीं है कि कोई मल्टीपल चार्जर लगाया, मल्टी मल्टीपल प्लग लगाया हुआ है उसके अंदर आप लगा रहे हैं, कभी उसमें पावर आ रही है, पावर जा रही है, तो प्रॉपर सेपरेट यूनिट होना चाहिए, वहाँ पर ही इसको चार्ज करें।
और propellors को ध्यान से स्टोरेज करें। और अगर प्रोपेलर टूटे हुए हैं, अगर एक भी प्रोपेलर में हल्का सा भी क्रैक है तो ड्रोन मत उड़ाएं, पूरा सेट नया लें, क्योंकि वो बैलेंसिंग में प्रॉब्लम करते हैं। अगर बैलेंस बिगड़ा तो आपका ड्रोन का I am you बिगड़ सकता है, तो सेंसर्स में प्रॉब्लम आ सकता है, तो वो मत करें बात। अगर हल्का सा भी आपका पार्ट में आपको दिख रहा है, और ये चेक कर लें ड्रोन उड़ाने से पहले कि अगर आपके वैसे काफ़ी ड्रोन्स में फिक्स आ रहे हैं आजकल, लेकिन कई जो पहले phantoms हैं उसमें आपको फिक्स करने पड़ते हैं propellors, तो वो ज़रूर देख लें कि आपका प्रोपेलर अच्छे से लॉक हुआ है या नहीं, क्योंकि ये बहुत छोटी बात है लेकिन बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि अगर आपका प्रोपेलर ठीक नहीं लगा, वैसे तो D J I drones are smart enough, वो अपने आप ही बता देगा, फिर भी कुछ चूक रह जाती है तो काफ़ी एक्सीडेंट बड़ा होने की संभावना है। तो propellors को थोड़ा ध्यान से रखें और बाकी सब कुछ चेक करें और कंपास कैलिब्रेशन ज़रूर करें, ये मैं पहले ही बताता हूँ। और वेदर ज़रूर देखें, जो मैंने बताया अपने विंड पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड में जब चलते हैं तो बेस्ट पंद्रह ग्यारह बारह और पंद्रह के बीच में जब विंड होती है या उससे कम, that is the best weather to fly your drones. Heavy wind में मत उड़ाएं, उसमें आपके बैटरी और हॉवर कम से कम करें ड्रोन, क्योंकि जो भी शॉट आप लेना प्लान कर लें पहले ही। हॉवरिंग में आपकी ज़्यादा बैटरी फूकती है। यह इसी चीज़ पे आप शेड्यूल में चलेंगे और तो आपका ड्रोन मेंटेन रहेगा। और on an average D J I drone आपको तीन तीन साल तो आराम से निकाल देगा आपके, विदाउट एनी पार्ट चेंज और एनीथिंग लाइक that. हाँ, propellors वगैरह हो सकते हैं, वो आपके ऊपर है। अगर आप, मेरा अभी तक कोई प्रोपेलर नहीं टूटा, मैं ध्यान से उड़ाता हूँ, वो किस्मत की बात है कई बार कुछ पक्षी आपके आके लग जाए, that is all luck. So बाकी that's it, this is the thing. तो ये बहुत रिक्वेस्टेड वीडियो था कि आप बताइए कि life time of a drone क्या हो सकता है, तो मैंने आपको बता दिया है। तीन साल आपका ड्रोन कहीं नहीं जाएगा। बाकी D J I warranty देता है, पर एज सच वारंटी का कोई वैल्यू नहीं है अभी फ़िलहाल india में, क्योंकि अभी कोई भी सर्विस स्टेशन नहीं खुला है। तो आपको होप पसंद आया होगा वीडियो, पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आप नए हैं चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, because this is the drone tech doctor exclusive channel for drones in India, and I think I am the first one who is here to be very specific about drones, क्योंकि drones के ऊपर अभी इतने चैनल्स नहीं है और इन्फॉर्मेशन भी बड़ी ढूंढ ढूंढ के लानी पड़ती है। तो मैं लगा हुआ हूँ आपकी मदद प्यार से, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल को ग्रो करवाइए। और अगर आप गेमिंग में इंटरेस्टेड हैं तो मैंने गेमिंग चैनल भी खोल रखा है साइनाइड गेमर के नाम से, तो वो भी शुरू हो गया है, तो उस पर मैं लाइव स्ट्रीमिंग्स करता हूँ एंड गेमिंग रिव्यूज़ देता हूँ, गेमिंग गियर्स के बारे में, P C building, everything related to games. जय माता दी।